हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel one day exam study platform पे। मैं दीर्घा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, हम लोग जो है यहाँ पर KVS PRT के लिए ईवीएस में जो आपका एनसीईआरटी पूछी जाती है, जो कि आपका थर्ड से लेकर के ट्वेल्थ तक की पूछी जाएगी। तो इसके लिए हम लोग जो है यहाँ पर एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस देखेंगे, जिनकी संभावना रहेगी कि आपके जो है पेपर के अंदर पूछी जाएगी। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास को, और यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। और जो भी साथी चैनल पर पहली बार आए हैं तो सभी लोग क्लास को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ नोटिफिकेशन वाली बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली जितनी भी क्लासेस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर पहला क्वेश्चन। देखिए आपसे क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रायद्वीपीय नदी पश्चिम की ओर बहती है? प्रायद्वीपीय नदी है, फिर ये क्या करती है? पश्चिम की तरफ बहती है। कौन सी नदी है? गोदावरी है, कावेरी है, सोन है, या फिर आपकी ये ताप्ती नदी है? सभी लोग आंसर करके बताएंगे कि प्रश्न संख्या एक का सही उत्तर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं प्रायद्वीपीय पश्चिम की ओर बहने वाली नदी की, तो इसका जो सही आंसर बनेगा वो बन जाएगा आपका ताप्ती। क्या बनेगा? ताप्ती यहाँ पर जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। देखिए अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर जो आपकी ताप्ती नदी है, इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो इसका उद्गम भी जो है आपसे हो सकता है पूछ ले। तो देखिए अगर हम लोग इसके उद्गम की बात करेंगे तो इसका उद्गम होता है एमपी में। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में जो आपका सतपुड़ा पर्वत है, यहाँ से जो है इसका उद्गम होता है। सतपुड़ा पर्वत से इसका उद्गम होता है। बात करेंगे अगर हम यहाँ पर इसके किनारे शहर कौन से स्थित हैं। अब यहाँ पर शहर भी आपको याद रखने ज़रूरी हो जाते हैं कुछ, जैसे कि आपका प्रसिद्ध शहर जो हो जाएगा वो सूरत आप लोग याद रख लीजिएगा, और दूसरा जो है सोनगढ़ को याद रखिएगा। ये दो शहर इंपॉर्टेंट है, तो बस इनको याद रखिएगा, बाकी ज़रूरी नहीं है। अगर हम लोग बात करेंगे इसके ऊपर बांध कौन सा बना हुआ है, तो इसके ऊपर यानी कि जो आपकी ताप्ती नदी है इसके ऊपर जो आपका बांध बना है इसका नाम है वल्लभ सागर बांध। क्या नाम है इसका? वल्लभ सागर बांध जो है वो डैम इसी के ऊपर बना हुआ है। तो इतनी चीज़ें याद रखिएगा। देखिए अगर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हुए चलेंगे, आपकी जो गोदावरी नदी है ये कहाँ से निकलती है, तो ये निकलती है आपकी त्र्यंबकेश्वर से। कहाँ से? त्र्यंबकेश्वर जो आपकी पहाड़ी है ये वहाँ से निकलती है, त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी। बात करेंगे अगर हम लोग यहाँ पर कावेरी नदी की, तो कावेरी नदी कहाँ से निकलती है? तो कावेरी नदी आपकी निकलती है ब्रह्मगिरी पर्वत से। कहाँ से? ब्रह्मगिरी पर्वत से ये जो है आपकी निकलती है। देखिए ये सभी बहुत ज़रूरी हैं, ऐसा बिल्कुल भी मत करिएगा कि सिर्फ एक चीज़ को याद रख लिया उतने से आपका काम चल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी मत करिएगा क्योंकि ये सभी आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, तो सबको याद रखते हुए चलेंगे।
देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं सोन नदी की, तो सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? आप सभी लोगों को पता है कि सोन नदी जो है हमारी ये अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। साथ में जो आपकी नर्मदा नदी है, इसका उद्गम भी जो है अमरकंटक से होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या दो देखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी स्थान की वनस्पति निर्धारित करता है? मृदा आपकी जो है यहाँ पर निर्धारित करेगी, वर्षा करेगा, प्रकाश करेगा या फिर आपका मृदा जल करेगा। आंसर करिएगा सभी लोग, बताएंगे कि प्रश्न संख्या दो का सही आंसर क्या बनेगा। और एक बार आप लोग जो है क्लास को भी शेयर कर देंगे ताकि जो आपके साथी हैं वो भी क्लास में जल्दी से आ जाएं। तो देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं जब वनस्पति की, तो वनस्पति आपका किसके द्वारा निर्धारित होती है? तो आपकी जैसी जलवायु होगी वैसी ही आपकी वहाँ पर वनस्पति होगी। अगर अच्छी जलवायु मिलती है वनस्पति को तो आपकी वनस्पतियाँ जो होंगी वो भी अच्छे तरीके से ग्रोथ करती हैं। तो यहाँ पर अगर बात आती है वनस्पति की, तो इसके अगर हम लोग अकॉर्डिंग आंसर करेंगे तो ये हमारा जो वर्षा होगी ये यहाँ पर सही आंसर बनेगा। अब बात आएगी जो जलवायु होती है आपकी, इसके अंदर क्या क्या आता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग दो चार चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। क्या चीज़ कर ले, दो चार चीज़ें डिस्कस कर ले। देखिए, जो आपकी जलवायु होगी इसके अंदर क्या क्या आएगा। तो पहली चीज़ों की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो है ताप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अपना। इसके साथ यहाँ पर हवा जो होगी ये भी हो जाएगी, आर्द्रता हो जाएगी। अदरक आर्द्रता के साथ साथ यहाँ पर आपका जो वर्षा होगी ये भी बहुत ज़रूरी है वनस्पतियों के लिए। तो देखिए यहाँ पर चार चीज़ें जो हैं ये ज़्यादा ज़रूरी होती है। एक ताप हो गया, हवा हो गई, आर्द्रता हो गई और वर्षा हो गई। तो यहाँ पर विकल्प में आपका वर्षा दिया गया था, जिस वजह से वर्षा आंसर बिल्कुल सही था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या तीसरा देखेंगे। कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऊर्जा का कितना प्रतिशत भाग रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। देखिए, जब आपकी प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस चलती है तो उसमें ऐसा नहीं होता है कि जितनी भी आपकी रेज आती हैं वो सभी एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं प्रकाश संश्लेषण के तहत, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जब आपका ऊर्जा जो होती है वो जब रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है तो इसका सिर्फ कुछ ही प्रतिशत जो है पेड़ पौधों के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है। तो आपको बताना है कि कितना एब्जॉर्ब करेगा, एक से पाँच प्रतिशत करेगा, दो से दस प्रतिशत करेगा, एक से पंद्रह प्रतिशत करेगा या फिर ये एक से दो प्रतिशत करेगा। आंसर करेंगे सभी लोग और अच्छे से पहले प्रश्न को पढ़िएगा फिर आंसर करिएगा।
तो देखिए यहाँ पर अगर हम लोग देखिए सही आंसर की बात करेंगे तो ये हमारा क्या बनेगा, चौथा वाला जो विकल्प है यानी कि एक से दो प्रतिशत जो है आपका ये सिर्फ रासायनिक ऊर्जा में ही परिवर्तित हो पाता है। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या चौथा देखेंगे। कह रहा है कि निम्नलिखित में से जैव भार में कौन सम्मिलित है। देखिए अगर हम लोग यहाँ पर जैव भार की बात करेंगे तो ये जो होता है आपका ये एक नवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत होता है। किसका स्रोत होता है? जो आपकी नवीनीकृत ऊर्जा होती है ये इसका स्रोत होता है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि इसके अंदर सम्मिलित कौन-कौन है। आप घटक होंगे, उत्पादक होंगे, सभी जीव होंगे या फिर आपके उपभोक्ता होंगे। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पर पिरामिड की बात करते हैं यानी कि जो आपका पिरामिड बनता है वो किसमें जो है किस तरह से बनता है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। मान लीजिए अगर पूछेगा तो आपको ये भी आना चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करेंगे जीव भार के पिरामिड की, कौन से पिरामिड की, जीव भार के अगर हम लोग पिरामिड की बात करेंगे तो इसके अंदर किस तरह से बनेगा, तो इसके अंदर आपका जो है दो तरह से पिरामिड बनता है। कौन सा बनेगा, एक तो उल्टा वाला आपका बन जाएगा, दूसरा कौन सा बनेगा, तो दूसरा आपका बन जाएगा यहाँ पर सीधा वाला। तो दोनों पिरामिड जो है ये जीव भार के अंदर देखने को मिलते हैं। बात करेंगे ऊर्जा का पिरामिड जो है ये कैसा होता है, तो ऊर्जा का पिरामिड एक ऐसा पिरामिड है जो सदैव सीधा बनता है। कैसा बनता है, हमेशा जो है ये सीधा ही बनता है। तो अगर मान लीजिए आपसे पूछता है कहीं पे भी कि ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है, तो आप लोग जो है वहाँ पर सीधा ही टिक करिएगा। बात आती है अब आपके संख्या के पिरामिड की। संख्या का पिरामिड कैसा बनता है, तो संख्या का भी पिरामिड जो है आपका ये उल्टा और सीधा दोनों तरह से ही बनता है। ध्यान रखिएगा, बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर अगर हम लोग आंसर की बात करेंगे तो जैव भार के अंतर्गत सभी कुछ आ जाता है, चाहे आपका अपघटक हो, उत्पादक हो या फिर आपके उपभोक्ता हो, ये सभी जो हैं इंक्लूड हो जाते हैं जैव भार के अंतर्गत। आंसर तीसरा वाला जो विकल्प है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या पाँच देखेंगे। कह रहा है कि बरखाना किस आकृति का उदाहरण माना जाता है? डेल्टा का होगा, हिम तट का होगा, बालू का स्तूप होगा या फिर आपका इनमें से सभी हो जाएगा। सभी लोग आंसर करके बताएंगे और एक बार सेशन को लाइक करके लोगों तक शेयर भी कर दीजिएगा। अगर क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, क्लास को शेयर कर दिया करिए लोगों तक, ताकि और भी साथी जो हैं वो आप लोगों के साथ जुड़े। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं बरखाना जो है वो किस आकृति का उदाहरण माना जाता है, तो ये आपका माना जाता है बालू का स्तूप का। ये प्रश्न जो है आपका एनसीईआरटी के अंदर साइंस जो है उससे लिया गया है, सेवन्थ क्लास की साइंस में टॉपिक आपका दिया गया है। तो आंसर यहाँ पर आपका क्या बनेगा, बालू का स्तूप बनेगा। अब यहाँ पर बात आती है कि आपका जो बालू, बालू का स्तूप होता है ये बनता कैसे है। तो देखिए जब आपकी हवा वगैरह चलती है तो वहाँ पर जो आपके रेत के कण होते हैं ये क्या होते हैं, ये सब उड़ उड़ के जो है जब इकट्ठा होने लगते हैं तो कुछ इस तरह की आकृति बना लेते हैं। किस तरह से आकृति बनाते हैं? कुछ इस तरह से आकृति बना लेते हैं, जैसा आपने स्तूप वगैरह देखे होंगे, सांची का स्तूप, तो वही जो ऊपर का जो आपका दिखाई देता है स्ट्रक्चर, तो वही जो है कुछ इस तरह से बन जाता है। तभी जो है आपका बालू का स्तूप का निर्माण हो जाता है। इसे ही जो है बालू का स्तूप कहा जाता है। तो सिंपल सी भाषा है यहाँ पर कि हवा के द्वारा जब आपके रेत के कण उड़ के एक जगह इकट्ठा हो जाते हैं और वो कुछ इस तरह से आकृति बना लेंगे तो ये आपका बालू का स्तूप कहलाएगा। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है आपको याद रखने वाली वो क्या होगी, तो देखिए अगर आपसे पूछता है कि सबसे ऊंचा आपका स्तूप कौन सा है, वो भी कौन से स्तूप की बात हो रही है यहाँ पर, भारत देश के अंदर आपको सिर्फ याद रखना है। तो भारत के अंदर जो आपका सबसे ऊंचा स्तूप देखने को मिलेगा वो मिल जाएगा आपका थरियन बालुका स्तूप। कौन सा? जो आपका थरियन बालुका स्तूप है ये यहीं देखने को मिल जाएगा, थरियन बालुका स्तूप, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बालुका स्तूप जो है ये यहीं देखने को मिल जाएगा, जो कि आपका थार के मरुस्थल में है और ये सबसे ऊंचा भी है। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या छह देखेंगे। कह रहा है कि पौधे और जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संचित होते हैं? ग्लूकोज और ग्लाइकोजन में, स्टार्च और ग्लूकोज में, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज में, या फिर आपका स्टार्च और ग्लाइकोजन में। आंसर करिएगा सभी लोग। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पर आंसर की बात करेंगे तो आपका जो पौधे और जंतु होते हैं इनके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो संचित होता है आपका ग्लाइकोजन और स्टार्च के रूप में। तो आंसर यहाँ पर जो है चौथा वाला विकल्प आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या सात देखेंगे। कह रहा है कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सभी लोग आंसर करेंगे और कोई भी साथी गलत आंसर नहीं देगा। विकल्प क्या दिए गए हैं? डार्विन होगा, विलियम हार्वे होगा, मेंडल होगा, या फिर आपके कार्ल लैंडस्टीनर होंगे। आंसर करिएगा सभी लोग। तो देखिए यहाँ पर किसकी बात की जा रही है? पहली चीज़ तो यहाँ पर ब्लड ग्रुप की बात की जा रही है। तो आपका ब्लड ग्रुप कितने प्रकार का होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। काफ़ी सारी चीज़ें जो होती हैं ये याद रखनी पड़ती है हमें ब्लड ग्रुप के बारे में। तो आपसे हो सकता है कि ब्लड ग्रुप के बारे में ना पूछे, यहाँ पर खोज पूछ ली है, तो आंसर यहाँ पर हमारा क्या बनेगा, जो आपकी ब्लड ग्रुप की खोज थी ये लैंडस्टीनर के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? जो आपके कार्ल लैंडस्टीनर हैं इनके द्वारा ब्लड ग्रुप की खोज की गई थी।
अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करेंगे जो आपके डार्विन थे, इन्होंने क्या किया था, तो ये जो इन्होंने आपका यहाँ पर जनक अगर हम लोग बात करेंगे तो ये विकासवाद के जनक कहलाते हैं। किसके जनक कहलाते हैं? विकासवाद के जनक। विकासवाद के जनक जो हैं ये आपके डार्विन कहलाते हैं। और इन्होंने क्या दिया था, तो थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन जो था वो आपका डार्विन ने दी थी। क्या दिया था? थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन जो था वो डार्विन के द्वारा दिया गया था। अगले विकल्प की अगर हम लोग चर्चा करते हैं, यानी कि जो आपका विलियम हार्वे है, विलियम हार्वे ने क्या किया था, तो इन्होंने रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज की थी। किसकी खोज की थी? रक्त परिसंचरण की खोज इन्होंने की थी। कब की थी? तो ये की थी इन्होंने 1628 में। आपसे सन नहीं पूछेगा, सिर्फ यही पूछेगा कि जो आपके रक्त परिसंचरण की खोज है किसने की थी, तो ये की थी विलियम हार्वे ने। और मेंडल के बारे में आप सभी लोगों को पता है कि इन्होंने मटर के पौधों पर अपना प्रयोग किया था, जिसके अगर हम लोग यहाँ पर मटर के जो वैज्ञानिक नाम है इसका नाम क्या है, तो ये पाइसम सटाइवम है। और इन्हें कहा क्या जाता है, तो इन्हें कहा जाता है आनुवांशिकता का जनक। क्या कहा जाता है? आनुवांशिकता का जनक जो है मेंडल को कहा जाता है, आनुवांशिकता का जनक। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या आठ देखेंगे। कह रहे हैं कि निम्न में से किस राज्य का मुख्य भोजन तवक माज है? विकल्प दिए गए हैं, उड़ीसा होगा, हरियाणा होगा, गोवा होगा या फिर जम्मू कश्मीर होगा। आंसर करेंगे सभी लोग, बताएंगे कि जो आपका तवक माज भोजन है ये किस राज्य से बिलोंग करता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा सही आंसर क्या बनेगा, ये तो हमारा चौथा वाला विकल्प बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर बात किसकी आती है, हरियाणा के बारे में। तो हरियाणा के अंदर आपको पता है कि सीटेट के अंदर जो है आपसे पूछा गया था, यानी कि ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था कि आपके जो नीरज चोपड़ा हैं ये जिस राज्य से मतलब बिलोंग करते हैं, यानी कि हरियाणा से बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पर खाया गया जाता है। तो वहाँ पर I think दाल रोटी दिया गया था, तो दाल रोटी जो है आपकी हरियाणा में खाई जाती है। साथ में ही यहाँ पर जो है आपका जो बाजरे की खीर होती है, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी की हम लोग बात कर रहे हैं, तो एनसीईआरटी के अंदर आपका जो है यहाँ पर बाजरे की खीर दी गई है। क्या दिया गया है? बाजरे की जो खीर है ये हरियाणा राज्य के अंदर खाई जाती है। और गोवा के अंदर आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पर जो है नारियल के तेल में, किसके तेल में? नारियल के तेल में फ्राई फिश खाना जो लोग हैं पसंद करते हैं बहुत ही। क्या करते हैं? नारियल तेल में फ्राई फिश खाना पसंद करते हैं। ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या नौ देखेंगे। कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी? यानी कि कौन सी ऐसा संगठन है जिसके द्वारा पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी? विकल्प क्या दिए गए हैं? World Wide Fund for Nature, next कह रहा है कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, अगला कह रहा है कि यूएन जनरल असेंबली या फिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। आंसर करिएगा सभी लोग। तो देखिए यहाँ पर जो आपका सही आंसर बनेगा ये बन जाएगा आपका यूएन जनरल असेंबली के द्वारा जो है यहाँ पर ये जो आपका संगठन था इसने ही पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत की थी। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या दस देखेंगे। कह रहे हैं कि अदरक किसका भाग है? प्रकंद का है, कंद का है, शल्क कंद का है या फिर इनमें से कोई नहीं। सभी लोग ध्यान दे करके प्रश्न को पढ़ के आंसर करेंगे और एक बार सेशन को शेयर भी कर दीजिएगा। इसी के साथ में जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है वह सभी लोग लाइक भी कर देंगे। तो देखिए अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर अदरक की, तो अदरक किसका भाग है? अदरक है आपका प्रकंद का भाग। किसका भाग हो जाएगा? प्रकंद का भाग हो जाएगा। अदरक के साथ साथ यहाँ पर अगर पूछ लेता है ऑप्शन में हल्दी दिया होगा तो हल्दी भी आपका सही आंसर बनेगा। मान लीजिए अगर फर्न दिया होगा, फर्न भी आपका सही आंसर बनेगा। केला दिया होगा तो केला भी आपका सही आंसर बनेगा। तो ये तीन विकल्प जो हैं सबसे ज़्यादा पूछने के चांसेस रहते हैं। चौथा हो गया आपका अदरक। बात करेंगे कंद किसके अंतर्गत आता है, तो आप लोगों ने बहुत पढ़ रखा होगा, ये क्या है? आलू। आलू किसके अंतर्गत आता है? तो ये कंद के अंतर्गत आता है। बात करेंगे अगर हम लोग यहाँ पर शल्क कंद की, तो इसका उदाहरण कौन सा बनेगा? तो ये हमारा हो जाएगा प्याज, प्याज के साथ लहसुन। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं ये शल्क कंद कहलाती हैं। ज़्यादातर आप लोग उदाहरण को याद रखिएगा क्योंकि इसी से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे। कह रहा है कि महासागरों तथा जलीय भागों के बीच जल के चक्रण को क्या कहा जाता है? जल अधिग्रहण कहा जाता है, जल पुनर्भरण कहा जाता है, जल चक्रण कहा जाता है, या फिर इनमें से सभी ऑप्शन जो हैं आपके ये सही दिए गए हैं। आंसर करिएगा सभी लोग, बताएंगे कि इस प्रश्न का सही आंसर क्या बनेगा। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पर सही आंसर की बात करेंगे तो ये क्या बनेगा? ये बन जाएगा हमारा जल चक्रण। क्या बनेगा? जल चक्रण। अगर हम लोग डिफाइन करते हैं जल चक्रण को तो ये कैसे डिफाइन करेंगे? तो ये आपका जो जल चक्र है, एक तो ये आपका पर्यावरणीय घटना होती है जिसके अंदर आपका वाष्पीकरण, संघनन और वर्षा होती है। आप लोगों को पता है कि इसकी जो है साइकिल चलती रहती है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या बारह देखेंगे।
कह रहा है कि जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों की संख्या कितनी है? अट्ठारह है, बारह है, पंद्रह है या फिर सोलह है? आंसर करिएगा सभी लोग। यहाँ पर कुछ साथी जो हैं दो विकल्प में यानी कि अट्ठारह और बारह में कंफ्यूज हो जाएंगे। अब बताएंगे यहाँ पर जो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं इनकी संख्या कौन सी है, और ये भी साथ साथ बताएंगे कि आपका पहला कौन सा है और आखिरी वाला कौन सा होगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपका सही आंसर बनेगा तो आपके जो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं ये तो हो गए आपके टोटल अट्ठारह। कितने हो गए टोटल आपके अट्ठारह हो जाएंगे। मान लीजिए अगर ऑप्शन में आपसे ये देता है कि जैव मंडल जो है इसमें यूनेस्को ने कितने शामिल किए हैं, जो आपके जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं इसमें यूनेस्को द्वारा कितने शामिल हुए हैं, तो ये शामिल हैं आपके बारह। कितने शामिल हैं? बारह शामिल हैं। बात करेंगे अगर हम लोग यहाँ पर सबसे बड़े की, किसकी? अगर आपसे बड़ा पूछता है तो बड़े के अंतर्गत आपको क्या बताना है? कच्छ। क्या बताना है? कच्छ, जो कि कहाँ पड़ता है? गुजरात में। शॉर्ट में लिख दे रहे हैं, याद रखिएगा। अगर बात करता है यहाँ पर पहले की, तो पहला कौन सा हो जाएगा हमारा? पहला बनेगा नीलगिरी। कौन सा बन जाएगा? जो नीलगिरी है ये आपका पहला बायोस्फीयर रिजर्व है। बात करेगा अगर यहाँ पर आखिरी की, तो आखिरी भी याद रखना होगा आप लोगों को। तो आखिरी है हमारा पन्ना। कौन सा? पन्ना टाइगर रिजर्व जो है ये आपका आखिरी बायोस्फीयर रिजर्व है, जो कि 2011 में हुआ था। 2011 में जो है इसे शामिल किया गया था। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तेरह देखिए क्या कह रहा है, पुष्प के केंद्र में स्थित भाग को क्या कहा जाता है? पुंकेसर कहा जाता है, दलपुंज कहा जाता है, स्त्री केसर कहा जाता है या फिर बाह्य दलपुंज कहा जाता है? आंसर करके बताएंगे। अगर जिसको विकल्पों के बारे में भी पता होगा तो वो सभी लोग विकल्प को भी यहाँ पर क्लियर करके बता सकते हैं। देखिए इसको करने से क्या होता है, आपके अंदर जो है वो याद रखने की क्षमता ज़्यादा हो जाती है। अगर आप किसी चीज़ को बार बार रिपीट करते हुए चलते हैं तो वो जो है आपके मेमोरी में एकदम फिट हो जाती है, तो आप लोग कभी उससे जो है भूलते नहीं हैं। तो कोशिश किया करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को जो है आप लोग एक्सप्लेन करने की कोशिश किया करिए। तो यहाँ पर देखिए पुष्प के केंद्र में जो आपका स्थित भाग होता है ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है स्त्री केसर। क्या हो जाएगा? स्त्री केसर। अब यहाँ पर पुंकेसर को देखेंगे। पुंकेसर क्या होता है? तो पुंकेसर जो है ये नर प्रजनन अंग का भाग है। किसका भाग है? जो आपके नर प्रजनन अंग होते हैं ये इनका भाग होता है। थोड़ा सा सही लिख दे, नहीं तो आप लोग कहेंगे कि लिखना भी नहीं आता मैम को सही से। तो देखिए यहाँ पर नर प्रजनन अंग हो जाएगा। अब यहाँ पर दलपुंज पूछता है, दलपुंज क्या होते हैं? तो दलपुंज वो होता है जैसे कि आपने ये फ्लावर वगैरह देखा होगा कुछ इस तरह से। तो ये जो फ्लावर होते हैं इनका जो स्ट्रक्चर इस तरह से दिखता है, यानी कि जो पत्तियां दिखती हैं आपको फूल की, यही आपकी दलपुंज कहलाती हैं।
अगले की अगर हम लोग बात करेंगे बाह्य दलपुंज क्या होते हैं, तो देखिए बाह्य दलपुंज जो होते हैं, जैसे कि आपको फूल होता है तो इसके अंदर आप लोगों ने कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर देखा होगा, एकदम ग्रीन ग्रीन कलर सा। तो ये जो होता है ये क्या करता है, जो आपके दलपुंज होते हैं इनको सहारा प्रदान करता है। क्या करता है, ये पुष्प को आपके सहारा प्रदान करता है आपका दलपुंज। तो ठीक है, आप लोग इसको याद रखिएगा, जो बाह्य दलपुंज होता है उनकी कुछ संरचना इस तरह से देखने को मिलती है। जो दलपुंज होता है वो आपके यहाँ पर जैसे फूल की पत्तियाँ वगैरह हो गई, ये दलपुंज होती हैं। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या चौदहवां देखेंगे। कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी कृत्रिम झील का उदाहरण है? पुलिकट झील है, राणा प्रताप सागर है, सांभर झील है या फिर आपकी चिल्का झील है। तो देखिए यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, जो आपकी कृत्रिम झील है इसकी बात हो रही है। तो कृत्रिम झील आपकी कौन कहलाएगी? ये तो हो गई आपकी राणा प्रताप सागर। बात आएगी पुलिकट झील की। पुलिकट झील आपकी कैसी झील है? तो ये जो है आपकी लैगून झील का उदाहरण है। किसका? लैगून झील जो है इसका उदाहरण है आपकी पुलिकट झील। ये स्थित कहाँ पर है? तो आप लोगों को मैंने बताया भी था कि आंध्र प्रदेश और जो आपकी तमिलनाडु की सीमा है वहाँ पर स्थित है। बात आएगी चिल्का झील की, तो आप लोगों को पता भी है ये कहाँ पे है, उड़ीसा में है। और ये भी आपकी जो है लैगून झील का ही उदाहरण है। किसका उदाहरण है? लैगून झील का उदाहरण है। सांभर झील की अगर हम लोग बात करेंगे तो एक तो ये राजस्थान के अंदर पड़ती है, दूसरे ये खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। किसकी? खारे पानी की सबसे बड़ी झील है, सबसे बड़ी झील है। ठीक है, तो ये सभी विकल्पों को याद रखना होगा आप लोगों को, क्योंकि बहुत ज़रूरी है ये सब। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या पंद्रह देखेंगे। कह रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश में भारत में प्रवेश करने पर कौन सी नदी दिहांग कहलाती है? सिंधु नदी कहलाएगी, झेलम कहलाएगी, ब्रह्मपुत्रा कहलाएगी या फिर ये यमुना नदी कहलाएगी। और आपको एक चीज़ और बतानी है कि जो आपकी ब्रह्मपुत्रा नदी है इसका उद्गम स्थल क्या है। तो यहाँ पर देखिए, जो आपकी अरुणाचल प्रदेश में भारत में प्रवेश करने पर जो नदी है जो दिहांग कहलाती है, ये है ब्रह्मपुत्रा नदी। कौन सी? ब्रह्मपुत्रा नदी है कहाँ पर? तो ये आपकी असम में है। और असम राज्य के अंदर आपका एक द्वीप बना हुआ है जिसका नाम क्या है? माजुली नदी द्वीप। क्या नाम है इसका? माजुली नदी द्वीप इसका नाम है। और इसे जो है तिब्बत में, यानी कि जो आपकी ब्रह्मपुत्रा नदी है इसे तिब्बत में क्या कहा जाता है? तो तिब्बत में जो है इसे सांगपो के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? सांगपो के नाम से जानते हैं। बांग्लादेश में किस नाम से जानेंगे? तो बांग्लादेश में ये जाती है जब, तो वहाँ पर ये जमुना कहलाती है और असम के अंदर इसे ब्रह्मपुत्रा कहते हैं।
चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 16 देखेंगे। कह रहा है कि इनमें से कौन प्राथमिक उपभोक्ता श्रेणी के अंतर्गत आता है? मेढक होगा, खरगोश होगा, पौधे होंगे या फिर आपके चील होंगे। आंसर करिएगा सभी लोग। कई बार मैंने जो है आपको इन उपभोक्ताओं के बारे में बताया है, फिर से आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। पहले आप लोग बताइए कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, प्राथमिक उपभोक्ता की। तो अकॉर्डिंग टू विकल्प के अगर हम लोग देखेंगे तो आंसर यहाँ पर हमारा जो खरगोश है ये बिल्कुल करेक्ट होगा। अब यहाँ पर क्या देखना है हमें कि जो आपके उपभोक्ता होते हैं ये होते कौन-कौन से हैं। जैसे कि आपका पौधे, या अगर हम लोग पौधों की बात करते हैं तो पौधे आपके क्या होते हैं, पौधे होते हैं आपके उत्पादक। क्या कहलाएंगे? उत्पादक। जितने भी पृथ्वी पर पौधे हैं वो सभी क्या कहलाते हैं, उत्पादक कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ये स्वयं से अपना भोजन बनाते हैं, इसलिए इन्हें जो है स्वपोषी भी कहा जाता है। ये किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहते हैं, इसलिए इन्हें उत्पादक यानी कि प्रोड्यूसर कहा जाता है। बात आएगी यहाँ पर जो आपके प्राथमिक उपभोक्ता हैं, प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत कौन-कौन आता है, तो जितने भी आपके शाकाहारी हो गए, कितने, जितने भी आपके शाकाहारी हो गए, ये सभी क्या कहलाते हैं, ये प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में आते हैं। शॉर्ट में लिखे दे रहे हैं, समझ लीजिएगा। बात करेंगे आपके द्वितीय उपभोक्ता और तृतीय उपभोक्ता के अंतर्गत कौन-कौन आता है। यहाँ पर लिख लीजिए द्वितीय उपभोक्ता और इसी के साथ जो आपका तृतीय उपभोक्ता है, इन दोनों के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, तो जितने भी आपके शाकाहारी होंगे, कौन से शाकाहारी और साथ में ही आपके यहाँ पर मांसाहारी, ये सभी द्वितीय और तृतीय उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इनको जरूर याद रखिएगा क्योंकि इनसे प्रश्न बनेगा, तो शॉर्ट में ऐसे याद कर लीजिए, ज़्यादा टफ नहीं लगेगा आप लोगों को। I hope आपको समझ में ज़रूर आया होगा। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 17 देखेंगे। कह रहा है कि शरीर का तापक्रम जो है वो कहाँ नियंत्रित होता है, यानी कि किसके द्वारा नियंत्रित होता है शरीर का तापक्रम? सेरिब्रम के द्वारा, हाइपोथैलेमस के द्वारा, यकृत के द्वारा या फिर आपका रिलैक्सिन के द्वारा। तो यहाँ पर देखिए शरीर के तापक्रम की बात हो रही है, आंसर क्या बनेगा? हाइपोथैलेमस। क्या बन जाएगा? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के कई सारे कार्य हैं, टाइम नहीं है इतना कि आपको यहाँ पर डिस्कस किया जाए। बात करेंगे अगर हम लोग सेरिब्रम के बारे में, तो सेरिब्रम का क्या कार्य होता है? जितनी भी आपके ऐच्छिक गतिविधियां होती हैं, जो भी आपके इच्छा से होती हैं, यानी कि जो ऐच्छिक गतिविधियां होंगी उन सभी का कार्य जो है ये आपका सेरिब्रम करता है। कौन करता है? सेरिब्रम करता है। बात करेंगे अगर यकृत, बात करेंगे अगर हम लोग यहाँ पर यकृत के बारे में, तो यकृत क्या करता है? एक तो ये सबसे बड़ी ग्रंथि है, क्या है? सबसे बड़ी ग्रंथि है, और इसी यकृत के द्वारा जो है आपकी ऑर्निथिन साइकिल चलती है। और यहाँ पर देखेंगे तो आपका यूरिया का निर्माण भी जो है ये आपका यकृत के द्वारा हो जाता है। और अगर हम लोग इसके अन्य नाम की बात करते हैं तो जिगर हो गया और आपका लीवर हो गया, ये सभी यकृत के नाम होते हैं। बात करेंगे अगर हम लोग रिलैक्सिन के बारे में तो ये आपका जो मादा जननांग होता है ये उसका हार्मोन होता है। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या अट्ठारह देखेंगे। कह रहे हैं कि मृत सागर क्या है? एक समुद्र जिसमें उच्च और निम्न ज्वार बहुत आते हैं, एक ऐसा समुद्र जिसका पानी बहुत ही प्रदूषित है, एक समुद्र जो सभी महासागरों और समुद्रों में सबसे अधिक खारा है, या फिर एक ऐसा समुद्र जिसमें जहाज चलाना बहुत ही खतरनाक है। आंसर करिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपका, एनसीईआरटी में मृत सागर के बारे में बताया गया है। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पर सही आंसर की बात करते हैं तो इसमें निम्न ज्वार और उच्च ज्वार का कोई मतलब ही नहीं होता डेड सी में। अगले की बात कर रहा है कि बहुत प्रदूषित है पानी, बिल्कुल नहीं। एक समुद्र जो सभी महासागर और समुद्रों में सबसे अधिक खारा है, क्या हो जाएगा? सबसे अधिक जो खारा है ये मृत सागर की विशेषता है। चौथा वाला बिल्कुल नहीं होगा। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या उन्नीस देखेंगे। कह रहा है कि भूकंप किसमें मापा जाता है? सभी लोग बताएंगे कि जो आपका भूकंप है ये किसमें मापा जाता है, डेसिबल में, बैरोमीटर में, रिक्टर स्केल पर या फिर आपका हाइड्रोमीटर में। आंसर करिएगा सभी लोग, जल्दी से आंसर करिए। तो देखिए यहाँ पर भूकंप की बात आ रही है, बहुत ही ईजी है, सिंपल सा पता हम लोगों को आंसर क्या होगा यहाँ पर, तीसरा वाला विकल्प, रिक्टर पैमाने पर। बात करेंगे डेसिबल में क्या चीज़ मापी जाती है, तो इसमें आपकी ध्वनि मापी जाती है। बात आएगी बैरोमीटर की, तो बैरोमीटर से क्या होता है, इससे वायुदाब मापा जाता है। क्या होता है, जो आपका वायुदाब है ये बैरोमीटर से मापा जाता है। हाइड्रोमीटर की अगर हम लोग बात करते हैं तो हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है, तो इससे आपका गुरुत्वाकर्षण मापा जाता है। क्या मापा जाता है, गुरुत्वाकर्षण जो है आपका ये हाइड्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है। देखिए माइनर से डिफरेंस डिफरेंस होता है आपका हाइग्रोमीटर और इसी के साथ हाइड्रोमीटर में। तो हाइड्रोमीटर आपका क्या करता है, ये तो मापता है आपके गुरुत्वाकर्षण को, और जो आपका हाइग्रोमीटर होता है, क्या होता है, हाइग्रोमीटर जो होता है ये क्या मापता है, तो हाइग्रोमीटर जिस चीज़ को मापता है वो है आपका वायुमंडल की आर्द्रता। क्या करता है, वायुमंडल वायुमंडल की आर्द्रता, ये वायुमंडल की आर्द्रता को मापता है। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर में आपको कंफ्यूज कर सकता है। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या बीस देखेंगे।
कह रहा है कि किसका उपयोग सोयाबीन की फसल के लिए जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? नॉक स्टॉक होगा, राइजोबियम होगा, एजोटोबैक्टर होगा या फिर आपका एस्परजिलस होगा। आंसर करिएगा सभी लोग। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा सही आंसर बनेगा ये राइजोबियम बन जाएगा। तो राइजोबियम देखिए आपका जितने भी दलहनी फसलें होती हैं उन सभी के गांठों में आपका राइजोबियम जो है सबसे ज़्यादा होता है। अगर बात करेंगे नॉक स्टॉक की तो ये जो होता है ये आपका नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जो है ये एक हरा जो शैवाल होता है उसका उदाहरण है ये। ठीक है बात, इसको याद रखिएगा। चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 21 देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा भोजन का घटक नहीं है? भोजन के घटक की बात कर रहा है। जल होगा, वसा होगा, रेशे होंगे या फिर इनमें से सभी होंगे। ये क्वेश्चन रहा डेली की तरह आपका एस डब्ल्यू यानी कि होमवर्क क्वेश्चन। इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर करके बताइएगा कि इसका सही उत्तर क्या बनेगा। कल जिस साथी ने क्वेश्चन का आंसर दिया था वो है हेमंत कुमारी, इन्होंने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि ये जो है आपका 5 जून 1972 को यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण संरक्षण कार्यक्रम है। इसका जो प्राथमिक कार्य होता है ये वैश्विक कार्यक्रम एजेंडा को निर्धारित करना है। तो इन्होंने जो एक्सप्लेनेशन दिया है बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन दिया है, थैंक यू एक्सप्लेनेशन देने के लिए। और यहाँ पर आप सभी लोग कोशिश क्या करिए कि चीज़ों को एक्सप्लेन करके बताया करिए, इससे जो है आपके जितनी भी चीज़ें होंगी वो सब रिकॉल होते हुए चलेंगे, आप लोग भूलेंगे नहीं। तो कोशिश क्या करिए सभी लोग आंसर देने की, ऐसा नहीं है कि एक दो लोगों ने कर दिया बस उतने से काम चल गया। सभी लोग दिया करिए, सभी लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की जो क्लास है आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। इसी के साथ जो भी साथी चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप लोग जो है क्लास को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन वाली बेल को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली जितनी भी क्लासेस होती रहेंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और बहुत ही जल्दी आपका पीआरटी का एग्ज़ाम होने से पहले एक मैराथन क्लास ज़रूर लगाई जाएगी, जिसमें हम लोग 100 से 150 क्वेश्चन वहाँ पर जो है विकल्प के साथ चारों विकल्प को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। धन्यवाद।